हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं director of education GNCT of Delhi की worksheet no.16, जो कि आपकी Generic Worksheet no.16 है। सब्जेक्ट आपका इंग्लिश है, यानी ये आपकी इंग्लिश में आई है, हिंदी में नहीं आई है, ओनली इंग्लिश में ही है। और इंग्लिश की नोटबुक में आप कर सकते हैं। सिक्स, सेवन्थ एंड एट्थ तीनों क्लास के बच्चे इसको करेंगे। हालांकि आपकी जो होल वीक की वर्कशीट होती है वो सेवन्थ एंड एट्थ की, बट सिर्फ सैटरडे की वर्कशीट होती है उसमें सिक्स क्लास के बच्चे भी इंक्लूड होते हैं। सब्जेक्ट Generic है, इंग्लिश की नोटबुक में कर सकते हैं। डेट है जिसकी 24 July 2021. आप अपना नेम एंड अपनी क्लास टीचर का नेम लिखेंगे। आज की जो आपकी वर्कशीट का टॉपिक है वो है क्लीननेस यानी स्वच्छता। Look at the picture below, which town do you prefer. आपको दो टाउन दे रखे हैं, दो पिक्चर्स दे रखे हैं, आप कौन सा टाउन प्रेफर करेंगे, क्लीन वाला यानी साफ वाला या डर्टी वाला जो गंदा है जिसमें चारों तरफ गार्बेज है, इसमें कोई तरफ गार्बेज नहीं है, गार्बेज किसमें डस्टबिन में है, हर तरफ हरियाली है। देन इसमें आप देखेंगे तो इस पिक्चर में आ, पानी गंदा है, हर जगह कूड़ा पड़ा है। तो कौन सा प्रेफर करेंगे? तो ऑफकोर्स आप क्लीन वाला प्रेफर करेंगे, ये वाला प्रेफर करेंगे। तो आप इस पर क्लीन पे टिक कर देंगे। सेकेंड जो क्वेश्चन है वो है write the difference between them by filling in the blanks using the words given in the box. आपको ये जो वर्ड्स दे रखे हैं उसमें आपको यूज़ करके फिल इन द ब्लैंक्स करने हैं। तो there is a beautiful town, तो इस पर आप ब्यूटीफुल टाउन लिखेंगे। इस टाउन के बारे में सबसे पहले the surrounding are neat and clean, neat and clean लिख लेंगे। पीपल यूज़ पीपल यूज़ आप लिखेंगे people use dustbin to keep the surrounding clean. Then दूसरी जो है वो उसमें आप लिखेंगे this town looks very dirty, तो आप इस पर डर्टी लिख देंगे। There is garbage all around the place, people do not use the dustbin to throw the garbage, तो ये आप लिख देंगे। आप इसका आंसर भी कर सकते हैं यहाँ से। There is a beautiful town, ये एक बहुत ब्यूटीफुल टाउन है, इसकी सराउंडिंग्स के आसपास सब कुछ साफ़ और सुथरा है। पीपल डस्टबिन का यूज़ करते हैं अपनी सराउंडिंग, अपने आसपास को साफ़ रखने के लिए डस्टबिन में कचरा डालते हैं। एंड जो सेकंड टाउन है उसमें है this town look very dirty, जो दूसरा टाउन है वो बहुत गंदा दिखता है, हर जगह गार्बेज पड़े हुए हैं यानी कूड़ा पड़ा हुआ है, और पीपल डस्टबिन का यूज़ नहीं करते हैं गार्बेज को उसमें फेंकने के लिए, डस्टबिन के बाहर ही फेंक देते हैं, जबकि डस्टबिन तो इसमें भी है। थर्ड जो क्वेश्चन है वो है, जो थर्ड आपका टास्क भी है, how your surrounding look like, आपकी सराउंडिंग कैसे दिखती है। तो आप इसका आंसर करेंगे our surrounding looks beautiful because all the people are aware about the cleanliness. जो मेरी सराउंडिंग है वहाँ पे थोड़ी साफ़ सुथरी है, ब्यूटीफुल है, हर जगह पेड़ है, पौधे हैं, क्योंकि लोगों को पता है कि स्वच्छता हमारे लिए कितनी महत्वपूर्ण है, क्लीननेस कितनी इंपॉर्टेंट है, इसलिए हमारी जो सराउंडिंग है। बट आपको आपकी सराउंडिंग कैसी है आपको वो लिखना है इस आंसर में। आप इसमें करेक्ट आंसर लिखेंगे।
फोर्थ जो क्वेश्चन है, how can you keep your surrounding clean, let us answer this question by choosing the correct answer option to fill in the blanks. आपको करेक्ट ऑप्शन को टिक करना है एंड आपको अपनी सराउंडिंग कैसे क्लीन कर सकते हैं वो आपको फिल करना है। फर्स्ट जो क्वेश्चन है, all of us like to live in a clean neighbourhood और सराउंडिंग। हम सबको पसंद है एक क्लीन यानी साफ़ सुथरे नेबर में, साफ़ सुथरी सराउंडिंग में रहने का। तो फर्स्ट का क्लीन हो जाएगा। We must practice both personal and environmental cleanness. हमें, हमें अपनी भी स्वच्छता और इन्वायरमेंट की भी स्वच्छता का ध्यान रखना चाहिए। This will help us to live a healthy life. ये हमें एक, अ, एकदम हेल्दी लाइफ जीने के लिए, अ, मोटिवेट करता है। वेस्ट और garbage should not be thrown anywhere. हमें वेस्ट और गार्बेज को कहीं भी नहीं फेंक देना है, हमें सिर्फ इसे डस्टबिन में डालना है। तो इसमें शुड नॉट हो जाएगा, इसमें आपका हेल्दी हो जाएगा। फिफ्थ है, throwing garbage all over place, the place will be pollute the environment. अगर आप, अ, गार्बेज को कहीं भी कहीं भी फेंक देंगे, फेंक देंगे देन जो आपका जो एनवायरनमेंट है वो पॉल्यूट हो जाएगा। तो फिफ्थ का आपका फर्स्ट थ्रोइंग हो जाएगा, देन पॉल्यूट हो जाएगा। सिक्स क्वेश्चन जो है, collecting the use of plastic bag will help to keep your surrounding clean. आपको कंट्रोल करना है प्लास्टिक बैग का यूज़ करने से, तो आपकी सराउंडिंग है वो क्लीन हो जाएगी। One should use recycle and eco friendly products like paper और jute bag instead of plastic ones. आपको यूज़ करना है, रिसाइकल करना है, इको फ्रेंडली रहना है, आपको पेपर का यूज़ करना है, जूट बैग का यूज़ करना है, देन आपको प्लास्टिक का यूज़ नहीं करना है। एट जो सेंटेंस है, littering cause land, air and water pollution. अगर आप कहीं भी कचरा फेंक देते हैं, गाड़ देते हैं, देन वो water pollution, air pollution, land pollution के कॉजेज हैं। नाइन्थ जो सेंटेंस है, staying clean and healthy will keep us safe from diseases. अगर हम, अ, क्लीन रहेंगे, साफ रहेंगे, हेल्दी रहेंगे, देन हमारे, हम डिसीज से सा-, दूर रहेंगे, साफ रहेंगे, उनसे सेफ रहेंगे। टेंथ जो सेंटेंस है, so we should keep the surrounding clean and live a happy and healthy life. तो हमें अपनी सराउंडिंग को क्लीन रखना है और एक खुश और हेल्दी लाइफ को यूज़ करना है। तो यहाँ से आप इसका आंसर कर लेंगे। फर्स्ट का क्लीन हो जाएगा, सेकंड का क्लीननेस, थर्ड का हेल्दी, फोर्थ का शुड नॉट, फिफ्थ का throwing and then pollute, six का प्लास्टिक, सेवन्थ का इको फ्रेंडली, एट्थ का लिटरिंग, नाइन्थ का डिसीज एंड टेंथ का हैप्पी। तो ये थी आपकी आज की बहुत आसान सी वर्कशीट। आई होप आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आपको वर्कशीट्स के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे टाइम टू टाइम। आप चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं तो आप एक सब्सक्राइब तो ज़रूर कर सकते हैं। आपके एक सब्सक्राइब से मुझे बहुत खुशी मिलती है। ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं करा तो आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। Thanks for watching video, bye bye guys.